Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो हम यहाँ एक बिल्कुल नई सीरीज लेकर आए हैं MEDIEVAL HISTORY की। मेडिवल इंडिया की बहुत डिमांडिंग सीरीज है। थोड़े से बड़े चैप्टर्स थे तो पॉइंट पॉइंट निकालने का दो तीन बार पढ़ के ना थोड़ा सा समय लग गया, सो सॉरी फॉर that. तो CHAPTER 1 है INDIAANDTHEWORLD का। तो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। और मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं एक में एक लेसन को कंप्लीट कर दूं, तो प्लीज़ थोड़ा सा कोऑपरेट करिएगा। अगर वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए तो टू एक्स पे या वन पॉइंट फाइव एक्स पे देखने की कोशिश करिएगा, क्योंकि एक में रहता है सही है, है ना। बाकी आप मुझे कमेंट में बताइए कि मैं दो तीन पार्ट करूं, बड़ी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं, ठीक है। चलिए कंटिन्यू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे यूरोप के बारे में। लेसन का नाम क्या है? INDIAANDTHEWORLD, ठीक है। तो हम पहले यूरोप के बारे में आपको बताएंगे कि देखिए पहले सबसे पहले एक बात बताते हैं कि इंडिया जो है इसमें इसका लास्ट स्टेट, अ, मतलब हुआ था with the old Roman empire, है ना। जो माइटी रोमन एम्पायर था वो फिर ब्रोक हुआ, अ, दो, अ, मतलब इंटू टू, है ना, दो भाग में जो है ये, अ, ब्रोक हो गया, टूट गया third quarter of the six century में। अब जो वेस्टर्न पार्ट था, मतलब समझ रहे हैं आप, दो पार्ट में ब्रोक हो गया, ठीक है। अब जो वेस्टर्न पार्ट था उसकी कैपिटल थी रोम में, है ना। ये ओवरवेल्म था स्लेव और जर्मनी ट्राइब्समैन से, ठीक है, जो कि आए थे रशिया और जर्मनी से। बात क्लियर है। और जो ईस्टर्न पार्ट था, और जो ईस्टर्न पार्ट था ओल्ड रोमन एम्पायर का, उसकी कैपिटल कॉन्स्टेंटिनोपल थी, कॉन्स्टेंटिनोपल थी। इसमें ज़्यादातर ईस्टर्न यूरोप था as well as modern Turkey, Syria और नॉर्थ अफ्रीका आता था। अब देखिए ये जो एम्पायर था जिसे बाइजेंटीन एम्पायर बोलते थे, क्या बोलते थे? बाइजेंटाइन एम्पायर बोलते थे। ये कंटिन्यू रहा many of the tradition of the Roman empire. इसने अपना कई सारे ट्रेडिशन जो कि रोमन एम्पायर के थे उसने इसको कंटिन्यू करा, जैसे कि स्ट्रॉन्ग मोनार्की, ठीक है, हाईली सेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह को। But in belief and rituals it has many differences with the Catholic, ठीक है। अब देखिए चर्च जो वेस्ट में थे, ठीक है, which had its headquarters at Rome, उनके जो, जो चर्च वेस्ट में थे ना, मतलब वेस्ट वाले पार्ट में यहाँ पे जो चर्च थे उनके हेडक्वार्टर जो थे वो रोम में थे। और चर्च जो ईस्ट में थे, मतलब यहाँ पे जो चर्च थे, ठीक है, was called the Greek Orthodox church, इनको कहते थे ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च, ठीक है। ये एफर्ट्स थे बाइजेंटाइन रूलर्स के कि रशिया जो है वो कन्वर्ट हुआ क्रिश्चियनिटी में, ठीक है। मेन मेन बातें समझते रहिए और बहुत कूड़ा करकट मैंने इसमें नहीं भरा है। तो मॉडर्न डे टर्की और सीरिया है, है ना, which was the part of Byzantine empire, ये भी फॉलो करता था ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च को। अब देखिए बाइजेंटाइन एम्पायर ने कंटिन्यू करा ट्रेड रखना अपना एशिया के साथ में। जब कोलैप्स हो गया था रोमन एम्पायर का इन द वेस्ट, उसके बाद भी जो है बाइजेंटाइन एम्पायर ने जो है वो एशिया के साथ में अपने ट्रेड रखे। ये ब्रिज रहा between Roman civilization and Arab world के बीच में, ब्रिज की तरह इसने काम किया। ये डिसिपेट हो गया था फिफ्टीन सेंचुरी में जब कॉन्स्टेंटिनोपल फेल करा टर्क्स को। कब क्या था कॉन्स्टेंटिनोपल, याद है, पढ़ा है ना कितनी बार, फोर्टीन फिफ्टी थ्री में।
फिर देखिए जो पीरियड रहा कोलैप्स होने के बाद रोमन एम्पायर का वेस्ट में, है ना, तो सिटीज वर्चुअली डिसअपियर्ड हो गई वेस्टर्न यूरोप में, और फॉरेन इनलैंड ने रिसीव करा सेटबैक, इसे बोलने लगे dark age by historian. Historian इसको कहा कि डार्क एज थी वहां की। अब दूसरा पॉइंट ये भी है कि 12 से 14 सेंचुरी के बीच में वेस्टर्न यूरोप को was again able to attain high level of prosperity. फिर से जो है ये चौदह से बारह से चौदह सेंचुरी के बीच में फिर से वेस्टर्न यूरोप जो है प्रॉस्पेरिटी पाने लगा, इसका ग्रोथ वगैरह होने लगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में टाउन वगैरह आने लगे एंड सिटीज वगैरह जैसे कि पाडवा और मिलान वगैरह इटली की ये सब बनी, ग्रोथ भी हुआ यहाँ पे फ्यूडलिज्म का, ठीक है। अच्छा सॉरी, यहाँ पे एक टॉपिक है, टॉपिक कवर करा गया ग्रोथ ऑफ फ्यूडलिज्म, ठीक है, ग्रोथ ऑफ फ्यूडलिज्म, फ्यूडलिज्म कैसे बढ़ा तो आगे बताते हैं। इस सिस्टम में होता क्या है सबसे पहले समझिए। हालांकि मैंने ये वर्ल्ड हिस्ट्री की सीरीज में बहुत ही अच्छे से इसको कवर करा है, अगर आप अभी आपको कवर तो करना ही होगा वर्ल्ड हिस्ट्री को, तो प्लीज़ वहाँ भी जाइए, वहाँ भी अभी बस खाली वर्ल्ड वॉर वन तक कंप्लीट हो गया है, वर्ल्ड वॉर टू वाला मेरे को लेक्चर्स डालने हैं, वो भी कल से शुरू हो जाएंगे। तो देखिए ये आपका फ्यूडल फ्यूडलिज्म की हम बात कर रहे थे, फ्यूडलिज्म की बात कर रहे थे। फ्यूडलिज्म में क्या सीन है कि इस सिस्टम में सोसाइटी जो है द मोस्ट पावरफुल जो एलिमेंट है सोसाइटी का वो है चीफ्स। कौन थे? चीफ्स थे, जिनके who had their military following dominate large tracts of land, ठीक है, जिनकी मिलिट्री थी और वो डोमिनेट कर रही थी बहुत बहुत ज़्यादा जो number of large tracts of land, बहुत ही बड़े स्तर पे लैंड को डोमिनेट कर रही थी, है ना, एंड एक इंपॉर्टेंट पार्ट भी थी वो गवर्नमेंट का, ठीक है। जो किंग था just like one of the more powerful feudal chiefs, ये भी था, है ना। और इन कोर्स ऑफ टाइम वक्त के साथ साथ क्या हुआ, मोनार्की काफी स्ट्रांग हो गई, स्ट्रॉन्गर हो गई और अटेम्प्ट करे जाने लगे कि वो लिमिट करें पावर को चीफ्स की, ठीक है, चीफ्स की पावर को लिमिट करने के लिए अटेम्प्ट वगैरह करे जाने लगे। एक मेथड जो था इसको करने का वो ये था कि king saw the chief to an oath of loyalty to him as his vassals and in return recognise the tract of land nominated by the chief as their fiefs. तो मतलब क्या है इसका कि तो मतलब ये है कि किंग ने मतलब एक चीफ को लिया, उसको ओथ दिलाई लॉयल्टी की, है ना, अपने सामने, और उसने वसल्स मतलब एक मतलब होल्डर ऑफ लैंड के तौर पे उसको रखा और बदले में उसको एक मतलब लैंड वगैरह दी और नॉमिनेट करा गया चीफ एज their fiefs, मतलब आपका होल्डर ऑफ लैंड के तौर पे, ठीक है। चीफ्स ने बदले में जो है अपॉइंट करा कुछ सब चीफ को, मतलब अपने नीचे, आप समझ रहे हैं ना, ये यहाँ आया किंग, फिर यहाँ आया चीफ, फिर यहाँ आया अपने नीचे उसके नीचे सब चीफ, है ना, तो उसके नीचे को रखा वसल्स के तौर पे, and a lot of tract out of their fiefs to him. अब जो उनको मिली थी मतलब अलॉट अलॉट करी, मतलब जैसे कि इनको जो लैंड मिली थी, ठीक है, उसमें से कुछ लैंड इन्होंने सब चीफ को अलॉट कर दी, ठीक है। Could the king could in theory resume the fief, theory theoretical तो जो किंग था वो रिज्यूम कर सकता था फीफ्स को और फिर डिसलॉयल वसल, ठीक है, रिज्यूम कर सकता था, वापस ले सकता था डिसलॉयल वसल का, बट प्रैक्टिस में ये रेयरली करा जाता था। अब देखिए फ्यूडल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट जो है वो डोमिनेटेड था बाय अ लैंडेड अरिस्टोक्रेसी। जो अरिस्टोक्रेसी थी वो हेरिडेटरी थी एंड उसने पूरी कोशिश करी थी अपनी नॉट टू एडमिट आउटसाइडर्स, कि मतलब बाहर के लोग जो है इसमें ना आ पाए, ठीक है, और पूरी तरह से ये जो है वो क्या कहते हैं आपका हेरिडेटरी थी, but it was completely closed. Okay, मतलब ऐसा नहीं था कि कंप्लीटली क्लोज नहीं थी, है ना, ये था कि कोशिश करी गई थी कि आउटसाइडर्स ना आए, बट ये कंप्लीटली क्लोज्ड भी नहीं थी। अब आपके माइंड में आया होगा कि अरिस्टोक्रेसी क्या है, है ना, क्योंकि कई सारे कमेंट्स ही होते हैं ना नए नए, आप प्लीज मुझे वर्ड्स एक्सप्लेन कर दिया करो। तो देखिए अरिस्टोक्रेसी हाईएस्ट क्लास होता है किसी भी सोसाइटी में, है ना, मेनली ये हेरिडेटरी होता है, मतलब पहले पिताजी का, बाबा का, फिर पिताजी का, फिर आपका, ठीक है, मतलब ये सारा होता है, यूजुअली हेरिडेटरी होता है। तो आप समझ रहे हैं ना, यहाँ पे एरिस्टोक्रेसी जो है हेरिडेटरी थी और ये कोशिश पूरी करती थी कि एडमिट ना करा जाए आउटसाइडर को, बट साथ में कंप्लीटली क्लोज्ड भी नहीं थी, ठीक है। यहाँ पे कई सारी सिमिलैरिटीज थी सिस्टम में और सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट और सोसाइटी में, जो कि अवार्ड था by the Turks in Central Asia and by Rajput in India, ठीक है। अब यूरोप में फ्यूडल सिस्टम जो एसोसिएटेड था दो अदर फीचर्स के साथ में, पहला ये first is a system of serfdom. Serfdom का पहला सिस्टम था, इसमें सर्फ का मतलब क्या है, ये सब वर्ल्ड हिस्ट्री में कंप्लीट करा गया है, फिर भी समझिए आप, सर्फ जो है एक पर्सन होता है जो वर्क करता है लैंड पे, बट वो चेंज नहीं कर सकता अपना प्रोफेशन या कहीं और जा नहीं सकता किसी दूसरे एरिया में, या शादी नहीं कर सकता बिना परमिशन के अपने लॉर्ड या मास्टर की, समझ रहे हैं। Associated with this was a system of manor, इसके साथ मिला हुआ एक सिस्टम था सिस्टम ऑफ मैनर। मैनर जो था वो हाउस या फिर कैसल था जहाँ पे लॉर्ड रहता था। कई सारे यूरोपियन कंट्रीज में large tracts of land rover owned by the lords of this manor. एक जो पार्ट था लैंड का वो कल्टीवेट कराया जाता था बाय द लॉर्ड डायरेक्टली, है ना, with the help of serf. Serf के साथ मिलके जो है डायरेक्टली लॉर्ड जो है एक पार्ट जो है वो कल्टीवेट करता था लैंड का, है ना। Who had to divide their cultivating their own field and the fields of the master, ठीक है। अब सिंस लैंड जो है बिलोंग करती थी लॉर्ड को और सर्फ जो है उसे पे करना पड़ता था अदर ड्यूज इन कैश या फिर काइंड के तौर पे, समझ रहे हैं ना, लैंड जो है वो बिलोंग करी थी लॉर्ड को, ठीक है, और serf had to pay him other dues in cash और काइंड। अब देखिए जो लॉर्ड है, जो लॉर्ड ऑफ द माइनर था, उसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी थी मेंटेन करने की law and order, discipline and justice को। सिंस यहाँ पे जो है काफी ग्रेट डील थी लॉलेसनेस की उस वक्त, है ना, लॉ था नहीं उस वक्त। इवन जो फ्री पीजेंट थे वो भी कभी-कभी प्रिपेयर कर दिए जाते थे कि भैया एक्सेप्ट कर लेते थे वैसलेज को, लॉर्ड के, लॉर्ड ऑफ द मैनर को, in return for the protection. हमारे भारत में ऐसा कोई भी सर्फडम नहीं था और मैनर सिस्टम नहीं था एज सच, बट यहाँ के लोकल लैंडेड एलिमेंट जैसे जिसे हम लोग समंतास कहते थे, वो कई सारे पावर एक्सरसाइज करते थे अपनी फ्यूडल लॉर्ड्स पे, फ्यूडल लॉर्ड्स वाली, और peasantry was in the dependent position to them, और जो वहाँ पीजेंट थे हमारे यहाँ के जो फार्मर्स थे वो इन लोगों पे डिपेंड थे, ठीक है। हमारे इंडिया की बात हुई यहाँ पे। कई सारी कंट्रीज जो वेस्टर्न यूरोप की थी वहाँ पे मैनर सिस्टम और सिस्टम ऑफ लेबल्ड को यूज कराया जाता था पीजेंट्स के द्वारा, है ना, डिसअपियर्ड आफ्टर, और वो जो जहाँ पे भी यूज करता था वो सब आपको सिस्टम जो है वो डिसअपियर्ड हो गए थे, गायब हो गए थे आफ्टर द फोर्टीन सेंचुरी।
दूसरा सेकंड फीचर ये था जो कि एसोसिएटेड था फ्यूडल सिस्टम से यूरोप में, ये था सिस्टम ऑफ मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन का। एक मोस्ट टिपिकल सिंबल जो फ्यूडल सिस्टम का था वो था armed knight, armed knight on the horse back, है ना, पहने हुए बिल्कुल जो होता नहीं है, अ, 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 वो घोड़े पे बैठा था, मतलब घुड़सवार जो पूरा पहने होता है, पूरा मिलिट्री वाला ड्रेस नहीं होता है वो। अब देखिए इन द रोमन टाइम जो चीफ विंग्स थे आर्मी के वो, अ, वो हैवी और light were the heavy and light infantry arms with long spears and short sword. Horses को यूज करते थे ड्रॉ करने के लिए, मतलब खींचने के लिए चैरियट्स को, जिसमें ऑफिसर्स वगैरह बैठे होते थे, है ना। ये माना जाता है कि जो मोड था वॉरफेयर का वो चेंज हुआ जब अरब्स आए, है ना, क्योंकि इन्होंने काफ़ी मात्रा में जो है इन्होंने सप्लाई करा हॉर्सेस को, और उनका स्विफ्ट मूवमेंट और, अ, जो आपका माउंटेड आर्कर्स थे इसने इन्फेंट्री को यूजलेस बना दिया। जो प्रॉब्लम थी, जो प्रॉब्लम थी डेवलपिंग और मेंटेन करने में ऑर्गेनाइजेशन को, needed for a new mode of warfare help in the growth of feudalism in Europe. अच्छा, कोई भी किंग, कोई भी king, no king could have to maintain out of his own resource the large body of cavalry need to provide them with armour and equipment. Hence जो आर्मी थी वो डिसेंट्रलाइज थी, assigning fief holders the responsibility, मतलब फीफ होल्डर जानते हैं जो लैंड वगैरह को होल्ड करते थे, है ना, और जो होल्डर्स थे उनके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो मेंटेन करते थे फिक्स फोर्स ऑफ कैवलरी को और इन्फेंट्री को जो कि किंग की सर्विस में थी। कैवलरी वॉरफेयर जो था वो प्रिंसिपल मोड था वॉरफेयर का on account of two inventions, ठीक है, टू इन्वेंशंस यहाँ पे दो है, है ना, टू इन्वेंशंस के उस पर। तो पहला ये था, पहला था आयरन स्टिरिप, ठीक है, आयरन स्टिरिप जो थी उसने पॉसिबल करा कि for a heavy armed person, है ना, काफ़ी जो आर्म काफ़ी अच्छे से हैवी वाला आर्म, आर्म मतलब पहने हुए है उस पर्सन को राइड कर, मतलब वो राइड कर सकता था हॉर्स पे, हॉर्स पे अब, मतलब घोड़े पे अब विदाउट फेलिंग, बिना गिरे, है ना, आसानी से कर सकता था। और साथ ही साथ इसने ये भी पॉसिबल बनाया कि cavalry, possible cavalry charge with lances held tightly to the body without rider being thrown off by the shock of the impact. जो रियल डिवाइस था, मतलब जो पहले वाले थे ना, वो या तो वुड स्टिरिप थे या फिर पीस ऑफ रोप थे, है ना, जो सिर्फ टो होल्ड प्रोवाइड करते थे, मतलब ये जो आपका अंगूठा है उसी पे होल्ड होता था। अभी वाले क्या आ गए थे, आयरन स्टिरिप आ गए थे, ठीक है, है ना। इसमें से ये जो वुडन वाले थे ना, इनकी वजह से अब मतलब डिफिकल्ट था इन्वेंट्री के लिए फेस करना चार्ज ऑफ हैवी कैवलरी को। अब देखिए सेकेंड जो इन्वेंशन था वो था एक नए तरह का हार्डनेस, है ना, which name is horse, which name is horse to draw twice the amount of load it full earlier. Twice है, I am so sorry for this PPT, है ना, तो ये ट्वाइस है मतलब दो गुना। तो अब मामला क्या हो गया था, सेकंड इन्वेंशन था एक नए तरह का हार्डनेस, है ना, जिसने जो है अब ये दो गुना ज़्यादा जो है वो लोड जो है वो खींचा जा सकता था। ये जो इन्वेंशन थे वो इंडिया में आए हैं टेंथ सेंचुरी के बाद, ठीक है। Apart from the system of feudalism, feudalism के सिस्टम के साथ ही साथ जो पैटर्न था लाइफ का यूरोप में during what is called the medieval Europe, ये भी saved, was also saved by the Christian church. अब देखिए In the absence of powerful empire in the west, west में कोई पावरफुल एम्पायर तो था नहीं, तो कैथोलिक चर्च ने जो है कुछ फंक्शंस प्रोवाइड करना शुरू कर दिए गवर्नमेंट के भी। जो पोप था, जो पोप हैं, जो आज भी पोप कहलाते हैं ना, पोप जो है, जो हेड थे कैथोलिक चर्च के, ये ना ही सिर्फ रिलीजियस हेड बन गए, बट साथ ही साथ ये कुछ ग्रेट डील ऑफ पॉलिटिकल और मॉरल अथॉरिटी भी जो है वो अपनी प्रोवाइड करने लगे, मतलब फंक्शन ऐसा परफॉर्म करने लगे। अच्छा, with the help of grants of land from the princes and feudal chief, जो कि प्रिंसेस और फ्यूडल चीफ से जो ग्रांट मिलती थी लैंड की और डोनेशन जो मिलते थे रिच मर्चेंट से, तो कई सारे मोनास्टिक ऑर्डर्स और मोनास्ट्रीज वहाँ पे सेटअप हो गई। कई सारी मोनास्ट्रीज ने दी एक मेडिकल हेल्प शेल्टर के लिए ट्रैवलर्स को, है ना, और साथ ही साथ इन्होंने सर्व करा सेंटर के तौर पे फॉर एजुकेशन एंड लर्निंग। कुछ जो मोनास्ट्रीज थी जो बन गई, मतलब which became well the began to behave like feudal, मतलब ये जो अच्छी अच्छी तरह से स्टैब्लिश हो गई, ये बिहेव करने लगी फ्यूडल लॉर्ड्स के तौर पे, जिसकी वजह से इंटरनल डिस्कॉर्ड या कॉन्फ्लिक्ट आ गया रूलर्स के बीच में, जिन्होंने प्रेजेंट करा था वर्ल्डली पावर चर्च की एंड पोप्स की, पॉप्स पोप्स की। अब अरब के बारे में बताएँगे आपको। तो अरब एम्पायर फाउंड करा गया था अर्ली कैलिफ्स के द्वारा, embrace apart from Arabia, Syria, Iraq, Iran, Egypt, North Africa and Spain से। अरब ट्राइब्स अब्बासिस, जो अब्बासिस थी, ये पावर में आई as caliphs as Baghdad in the middle of the eighth century में। अब जो अब्बासिस थी उन्होंने क्लेम करा कि वो बिलोंग करती हैं उसी सेम ट्राइब से जिससे प्रॉफिट मोहम्मद, है ना, जो है वो बिलोंग करते हैं, और इसी वजह से इस ट्राइब को जो है काफी होली माना लगा, मतलब काफी पवित्र माना जाने लगा। इसकी जो हाइट थी इसमें सारे इंपॉर्टेंट सेंटर्स थे सिविलाइजेशन के in the area like parts of North Africa, Egypt, Syria, Iran, Iraq. इसने कमांड करा इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट्स को भी, जो कि लिंक कर रहा था मेडिटेरियन वर्ल्ड्स को इंडिया और चाइना के साथ में। जो अरब्स थे वो वर्क कर रहे थे in merchants and quickly emerge होकर आए as a most enterprising and wealthy merchants and see favourites in the world during the period. कई सारी सिटीज मैग्निफिसेंट बिल्डिंग्स के साथ में, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो पब्लिक हो, ये सब बनना शुरू हो गई। जो मोस्ट फेमस कैलिफ थे इस पीरियड के, उनका नाम था अल मामून या Harun al Rashid, Harun al Rashid. The splendour of this cold and their palaces of their patrons of men to the science and learning became subject of numerous stories and legends. अच्छा, अर्ली पीरियड जो अरब का है वो डिस्प्ले करता है एक remarkable capacity assimilating the scientific knowledge and administrative skills of the Asian civilization they had और they had no hesitation employing non Muslims. ठीक है, आप समझ रहे हैं ना, इनको नॉन मुस्लिम को एम्प्लॉय करने में कोई दिक्कत नहीं थी, जैसे कि आपका क्रिश्चियन, ज्यूज, साथ ही में नॉन अरब्स, ठीक है, पर्टिकुलरली ईरानियंस वगैरह, कई सारे इनमें से जो है वो जोरास्ट्रियन भी थे और इवन बुद्धिस्ट भी थे, है ना, जो रन कर रहे थे, मतलब जो मतलब रन करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन को काफी इन्होंने एम्प्लॉय करा, ऐसे इनको ये नहीं था कि मुस्लिम ही होना चाहिए।
अब अब्बासिड कैलिफ्स ये ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम थे, ठीक है। They open wide the gate of learning from all quarters as well as it did not sharing the fundamental tenets of Islam. समझ रहे हैं? ऑल्दो ये बात क्या थी कि जो अब्बासिड कैलिफ्स थे ना, ये ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम थे ना, लेकिन तब भी इन्होंने ओपन करा वाइड गेट लर्निंग वगैरह का सारे क्वार्टर्स से, as long as it did not challenge the fundamental tenets of Islam. मतलब तब तक के लिए, तब तक के लिए ये ऐसा कुछ जो है वो आ, मतलब इस्लाम की चीज़ों को ना जो है वो चैलेंज करे, तब तक के लिए तो सब कुछ ठीक था, है ना। <clears throat> Not challenge, ठीक है, as long as did not challenge, challenge यहाँ पे चैलेंज है, ठीक है, चैलेंज है। सॉरी, जहाँ पे मेरे को प्रोवाइड करना होगा ना, वहाँ पे आपको जो पीपीटीज वगैरह हैं टेलीग्राम पे, तो I will just edit them and then provide all the PPTs, ठीक है। ये पीपीटी किसी और ने बनाई है इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम है, don't worry, कुछ गलत नहीं है बट ठीक है। आगे बताते हैं तो कैलिफ अल मामून ने सेटअप करा हाउस ऑफ विजडम को, जिसे जो है वो आपका बैत उल हिकमत भी कहने लगे, बगदाद में करा, ट्रांसलेट करने के लिए, translate into Arabic the learning from various civilization, जैसे कि मतलब मतलब अरेबिक में काफ़ी सारी लर्निंग्स को, कई सारे सिविलाइजेशन की लर्निंग को ट्रांसफॉर्म करने के लिए ये इन्होंने सेटअप करा हाउस ऑफ विजडम को, जैसे कि आपकी Greek, Byzantine, Egyptian, Iranian, Indian, है ना, सारे एम्पायर्स की जितने भी सिविलाइजेशन है इनकी काफ़ी सारी लर्निंग्स को अरेबिक में कन्वर्ट करने के लिए करा गया। कई सारे चाइनीज इन्वेंशन जैसे कि आपका कंपास, ठीक है, और पेपर, प्रिंटिंग, गन पाउडर और इवन हम्बल व्हील बैरो, है ना, ये चाइना से ट्रैवल होके आया यूरोप में वाया अरब्स, है ना, इस पीरियड में ऐसा हुआ। और जो फेमस वेनेटियन ट्रैवलर थे मार्को पोलो, इन्होंने ट्रैवल करा चाइना में और in order to know more about it, है ना, ताकि इसके बारे में और जान सके, and breach and to breach the Arab monopoly of Europe trade with China. अब हमारे पास कुछ लिमिटेड ही नॉलेज है इंडिया की इकोनॉमिक और कल्चरल रिलेशन कैसे थे, है ना, इस बारे में हमारे पास ज़्यादा नॉलेज तो नहीं है, लेकिन हाँ क्या कंट्रीब्यूशन दिया इंडिया का क्या रहा, तो हमारे पास लिमिटेड नॉलेज है। अरब ने कॉन्क्वेस्ट करा सिंध को एट्थ सेंचुरी में, है ना, and did not lead to the establishment of the closer cultural relation. इसकी वजह से क्या हुआ कि भाई ज़्यादा अच्छे हमारे कल्चरल रिलेशन उससे नहीं हो सके अरब के रेस्ट ऑफ इंडिया से। अब जो डेसिमल सिस्टम है हमारे मॉडर्न मैथमेटिक्स का, ये डेवलप हुआ हमारे भारत में फिफ्थ सेंचुरी में, आपको पता ही है, काफ़ी फेमस बात है ये, है ना। ये अरब में, में अरब वर्ल्ड में पहुंचा ड्यूरिंग दिस पीरियड. अब ड्यूरिंग द नाइन्थ सेंचुरी ये पॉपुलराइज हुआ in the region by the Arab mathematician जिनका नाम था अल ख्वारिज्मी, अल ख्वारिज्मी, ठीक है, इनके द्वारा करा गया, काफी पॉपुलर। इसको इंट्रोड्यूस करा गया यूरोप में ट्वेल्थ सेंचुरी में एक मॉन्क के द्वारा जिनका नाम था एबिलार्ड, है ना, और ये ये बन गया आ, मतलब एक became known as a system of Arab numerals, ठीक है, इसको जो है कहने लगे became the system of Arab numerals. कई सारे इंडियन वर्क जो डील करते थे एस्ट्रोनॉमी के साथ में, मैथमेटिक्स के साथ में, ये भी ट्रांसलेट करे गए अरेबिक में। जो फेमस वर्क था एस्ट्रोनॉमी पे, सूर्य सिद्धांत जिसे कहते हैं, which had been revise and reform by Aryabhata, ये भी इनमें से एक है।
इंडियन ट्रेडर्स मर्चेंट ने जो है कंटिन्यू रखा अपना visit, continue to visit the mass of Iraq and Iran and Indian physician and master craftsman were received at the caliph's court at Baghdad. ठीक है, अच्छा इंडिया के काफ़ी सारे क्राफ्ट्समैन वगैरह जो है वो बगदाद के कोर्ट में पेश करे गए काफ़ी। कई सारे संस्कृत लिटरेरी वर्क जैसे कि आपका कलीला, ठीक है, व दिमना जिसे पंचतंत्र बोलते हैं ना, बोलते हैं ना पंचतंत्र, आपने काफ़ी सुना होगा उसे, कलीला व दिमना, कलीला व दिमना, ठीक है, इसको भी ट्रांसलेट करा गया अरेबिक में और फॉर्म करा इसने basis Aesop fables in the west का। अब टेंथ सेंचुरी तक क्या हो गया था, ग्रोथ जो थी जियोग्राफी की, अलजेब्रा की, ज्योग्राफी की, astronomy, optics, chemistry, medicine etcetera की अरब वर्ल्ड में ड्यूरिंग this period, इसे काफ़ी जो है इसे लीडर बना दिया फील्ड ऑफ साइंस में। हाँ, और बात क्या हो रही कि जो अचीवमेंट्स थी, ये रिजल्ट थी जो वर्क करा गया था अरेबिया के बाहर, इन खोरासन, इजिप्ट, स्पेन वगैरह में जो अरब थे, जो आपका अरब साइंस है वो ट्रूली इंटरनेशनल है, है ना, अंदर ही कुछ नहीं है, इंटरनेशनल है ये पूरी तरह से, है ना। और मतलब इसे अरब साइंस क्यों कहते हैं? इसे अरब साइंस इसलिए कहते हैं क्योंकि अरेबिक जो थी वो लैंग्वेज थी लिटरेचर की और पढ़ाई जाती थी पूरे एरिया में, और लोग जो आए थे वो कई सारे वेरियस कंट्रीज से आए थे, वो फ्रीली जो है वो मूव कर सकते थे और वर्क कर सकते थे या सेटल डाउन हो सकते थे कहीं पे भी जहाँ उनका मन करे। जो रिमार्केबल डिग्री थी इंटेलेक्चुअल और पर्सनल फ्रीडम की वो एंजॉय करी गई साइंटिस्ट और स्कॉलर्स के द्वारा। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, है ना, कि रिमार्केबल ग्रोथ का अरब साइंस की और सिविलाइजेशन की। ऐसा फ्रीडम जो था वो अवेलेबल नहीं था उस वक्त यूरोप में, है ना, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी रिजिड, काफ़ी सख्त एटीट्यूड था क्रिश्चियन चर्च का। परहैप्स कंडीशन इंडिया में थी काफ़ी सिमिलर थी, for hardly any of the Arab sciences जो है वो यहाँ इंडिया में नहीं आ पाई, और इंडियन साइंस ने खुद ही जो है वो मतलब Indian science itself began to stagnate, रुक गई थी इस पीरियड के टाइम पे हमारी भारत में भी जो साइंस चल रही थी, ऑन अकाउंट ऑफ क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी ऑर्थोडॉक्सी और बढ़ गई थी और ये आपकी जो फ्री थॉट्स थे ये भी बहुत उसने रोक रखा था, ठीक है। नहीं सॉरी, ये इंडिया की बात हो रही है। अब देखिए अरब साइंस क्यों कम हो गई? देखिए अरब साइंस इसलिए डिक्लाइन हुई फोर्टीन सेंचुरी के बाद में क्योंकि थोड़ा तो पॉलिटिकल रीज़न है, है ना, थोड़ा तो पॉलिटिकल मतलब थोड़ा तो पर्टिकुलरली जो आप कह सकते हो, पार्शली कह सकते हो आप पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स की वजह से जिसने एरिया को अफेक्ट करा। बट उससे ज़्यादा क्या था कि ग्रोइंग ऑर्थोडॉक्सी, काफ़ी मतलब पिछड़ी सोच काफ़ी बढ़ रही थी और स्टिफल और मतलब इसकी वजह से काफ़ी जो फ्री थॉट्स थे वो काफ़ी रुक गए। अब हम बात करेंगे east and the South Asia की, है ना। तो देखिए China society and culture had attain climax in the eighteen and nineteen century under Qing rule, ठीक है। टियांग के रूल जो रूल के अंदर ऐसा मामला हुआ चाइना के साथ में, इसने एक्सटेंड कर दिया था अपनी ओवर लॉर्डशिप को over last part of Xinjiang in Central Asia, जिसमें खास काशगार भी आ रहा था। अब देखिए इसने हेल्प करा In giving a fillip to the overland trade across what is called the Silk Road. ठीक है, सिल्क रोड के बारे में आपने समझा, ये सिर्फ सिल्क के साथ साथ फाइन क्वालिटी का पोर्सलिन वगैरह और वर्क्स इन जेड, जेड समझते हैं एक सेमी प्रीशियस स्टोन होता है, इसको एक्सपोर्ट कराया जाने लगा वेस्ट एशिया में, यूरोप में और इंडिया में इस रोड के माध्यम से, मतलब सिल्क रोड के माध्यम से। ठीक है, अब फॉरेन ट्रेडर्स जो थे वो चाइना में आने लगे, कई सारे अरब्स, पर्शियन, इंडियंस, ये सब साउथ चाइना में गए across the seas and settle हो गए वो कैंटॉन में। ठीक है, उसके बाद जो टियांग एम्पायर था वो डिक्लाइन हो गया in the middle of the ninth century और इसको रिप्लेस कर दिया गया in the tenth century by the another dynasty जिनका नाम था संग, है ना, जिसने रूल करा चाइना के ऊपर करीब सौ सालों तक, समझ रहे हैं, सौ सालों तक इसने यहाँ पे रूल करा है। इस, इसकी जो वीकनेस, इसकी कमजोरी की वजह से इसने अपॉर्चुनिटी दी थी मंगोल्स को कि वो चाइना को कॉन्कर कर दें थर्टीन सेंचुरी में। ठीक है, थर्टीन सेंचुरी में मंगोल्स का कब्जा हो गया और मंगोल्स ने देखिए पूरी तरह से डेथ वहाँ पे डिस्ट्रक्शन लिया है चाइना में, बट हाईली डिसिप्लिन थे और मोबाइल कैवलरी फोर्सेस की वजह से मंगोल का जो रूल था वो यूनिफाई कर पाया नॉर्थ और साउथ चाइना को एक कंट्रोल के अंदर। पहली बार ऐसा हुआ था। ठीक है, पहली बार ऐसा हुआ था। और कुछ वक्त तक ये जो है वो आए स्वे टोंकिन के अंदर, है ना, for some time they also brought under their sway Tonkin, जिसे नॉर्थ वियतनाम कहते हैं, और अन्नाम जिसे साउथ वियतनाम कहते हैं। नॉर्थ में इन्होंने ओवररन करा कोरिया को। दस जो मंगोल्स हैं उन्होंने एस्टैब्लिश करा one of the largest empire East Asia का, समझ रहे हैं मंगोल्स। अच्छा, एक वेनेटेरियन ट्रैवलर, एक वेनेटेरियन ट्रैवलर जिनका नाम था मार्को पोलो, उन्होंने स्पेंड करा था कुछ वक्त कोर्ट ऑफ कुबलाई खान के कोर्ट में, जो मोस्ट फेमस था मंगोल रूल, रूलर चाइना का। इसने एक, इन्होंने जो है एक पिक्चर क्यों छोड़ी थी अकाउंट ऑफ इस कोर्ट पे। मार्को पोलो इटली वापस चले गए सी के माध्यम से और वो यहाँ पे भी आए थे इंडिया में, है ना, मालाबार होते हुए गए थे वापस। अब देखिए चाइना ने डेवलप करा था, China had developed by strong navy by this time, अच्छी खासी चाइना की नेवी बढ़ गई थी और दो मोस्ट पावरफुल किंगडम जो है फ्लरिश होके आ गए थे रीजन में, है ना, ड्यूरिंग द पीरियड वो वो रहे थे शैलेंद्र, उस समय जो है वो थे एक शैलेंद्र और एक संबुजा, ठीक है, एक शैलेंद्र था और एक संबु सॉरी कैम्बुजा था, है ना, एक कैम्बुजा था। अब देखिए ये दो एम्पायर्स थे और जो शैलेंद्र एम्पायर था वो अरोज हुआ सेवेंथ सेंचुरी में और लार्जली डिस्प्लेस करा इसने श्री विजय एम्पायर को, फ्लरिश हुआ टिल टेंथ सेंचुरी तक के लिए। इसने जो है वो पूरा इसने अपनी हाइट में एम्पायर को इंक्लूड करा, इस एम्पायर ने इंक्लूड करा सुमात्रा, जावा, मलया पेनिनसुला को, कुछ पार्ट सियाम का भी जो अभी आप मॉडर्न थाईलैंड है उसको अभी, और इवन फिलीपींस का भी।
नाइन्थ सेंचुरी के एक अरब राइटर है, उनके अनुसार एम्पायर जो था इतना बड़ा था कि इवन जो फास्टेस्ट वेसल होती है वो उसे कंप्लीट नहीं कर सकती थी उसका एक राउंड ट्रिप दो साल में भी। और शैलेंद्र रूलर जो थे काफ़ी उनकी पावरफुल नेवी थी, है ना, डोमिनेट कर रहे थे सी को, सी ट्रेड को चाइना के। और जो पल्लवास थे हमारे साउथ इंडिया के, इनके पास भी काफ़ी पावरफुल नेवी थी, है ना, ऐसा नहीं है अपन पीछे थे। कई सारे चाइनीज और इंडियन स्कॉलर्स ये विजिट करे पैलम बैंग में, जो कैपिटल थी एम्पायर की, लोकेटेड थी सुमात्रा पे, and which had been a Sanskrit and Buddhist centre भी थी, है ना, यहाँ पे काफ़ी संस्कृत और बुद्धिस्ट सेंटर ऑफ स्टडी भी था ये इवन अर्लियर। जो रूलर्स थे उन्होंने एक मैग्निफिसेंट बिल्डिंग्स भी यहाँ पे जो है बिल्ड करी थी इस पीरियड में। जो मोस्ट फेमस थी उनमें से उसमें टेंपल ऑफ बोरोबुडोर है, जो कि लॉर्ड बुद्धा को डेडिकेटेड है, ठीक है, लॉर्ड बुद्धा को ये डेडिकेटेड है। और जो है ये पूरा ही मतलब it is a whole mountain carved into a nine stone terraces surmounted by a stupa, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो कैम्बोजा एम्पायर है एक्सटेंड करा है ना, Kamboja empire extended over Cambodia and Annan, Annam, ठीक है, जो कि भी साउथ वियतनाम है, और इसने रिप्लेस कर दिया हिंदूसाइज्ड किंगडम ऑफ फुनान को, है ना, जो डोमिनेट कर रहा था इस एरिया को पहले। इसका सबसे ज़्यादा मैग्निफिसेंट अचीवमेंट जो है वो आप कह सकते हो ग्रुप ऑफ टेम्पल जो कि अंकोर थॉम में है, कंबोडिया में, है ना। Began in the ninth century, हर एक रूलर था उसने एक नया टेम्पल बिल्ड करा यहाँ पे जो है अपने आप को कम्युनिकेट करने के लिए इसकी मेमोरी टिल 200 टेम्पल्स जब तक वो बिल्ड नहीं हो गए in the area of 3.2 square kilometre. इनमें से जो लार्जेस्ट टेम्पल है वो अंकोर वाट का टेम्पल है, आप जानते हैं अंकोर वाट का टेम्पल काफी पॉपुलर है, अंकोर वाट, ठीक है, अंकोर वट जिसे कहते हैं, वी ए टी भी कहते हैं, ठीक है, अंकोर वाट। और इसमें करीब तीन किलोमीटर जो है, it has three kilometres of covered passages, जिसमें क्या आपका ब्यूटीफुल स्टैचूज हैं गॉड की, गॉडेसेस की, निम्स की, मतलब जिसे अप्सरा कहते हैं, और स्किलफुली ये अच्छे से बहुत स्किलफुली जो है एग्जीक्यूटेड है पैनल्स हैं, इसमें आपका सीन्स हैं रामायण और महाभारत के भी। ये इंटायर जो ग्रुप ऑफ बिल्डिंग्स हैं इसको कम्प्लीटली जो है वो पूरा वर्ल्ड भूल गया था, जंगल में एकदम छुप गई थी जब तक के लिए। फिर थोड़े वक्त बाद क्या हुआ कि ये डिस्कवर्ड करी गई एक फ्रेंचमैन के द्वारा 1860 में, समझ रहे हैं आप। और ये सबसे ज़्यादा विगरस पीरियड जिसको कह सकते हो आप टेम्पल बिल्डिंग का, है ना, इस एक्टिविटी का, टेम्पल बिल्डिंग एक्टिविटी का, ये रहा था आपका नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी तक का, है ना, जिसे which was also the most magnificent period of temple building activity in India. कई सारे इंडियन ट्रेडर्स जो है वो साउथ चाइना में गए after travelling overland from the port of Takkala in the Malayan peninsula to the Chinese sea, ठीक है। तो अच्छा, वाइल जो बुद्धिज्म था, है ना, वाइल जो बुद्धिज्म था वो डिक्लाइन हो गया था इंडिया में जहाँ से इसका जन्म हुआ था, ठीक है, प्लेस ऑफ बर्थ से अपनी डिक्लाइन हो गया था, बट ये जो है वो फ्लरिश होने लगा था साउथ ईस्ट एशिया में। वक्त के साथ साथ इसने जो है एसिमिलेट करा हिंदू गॉड्स को into Buddhist fold and even जो है वो टुक ओवर कर दिया हिंदू टेम्पल्स को भी। एक मूवमेंट जो है वो जो ऑपोजिट थी जो कि इंडिया में चल रही थी उस वक्त, उसकी ऑपोजिट मूवमेंट यहाँ थी।
अब देखिए अरब जो थे ना वो जो है वो डिस्प्लेस नहीं कर रहे थे इंडियन ट्रेडर्स को और प्रीचर्स को, ना ही इन्होंने कोई ऐसा स्पेशल एफर्ट करा कि भैया लोगों को बदल दें, एरिया को इस्लाम में बदल दें, ऐसा कुछ भी नहीं करा इन्होंने। कन्वर्सेशन जो थी इंडोनेशिया और, अ, मलय की टू इस्लाम, ये धीमे धीमे हुई है, ठीक है, अ, जब इस्लाम जो है वो कंसोलिडेट हुआ है अपनी पोजीशन इंडिया में। अब देखिए कमर्शियल और कल्चर कॉन्टैक्ट्स की बात करो या आप इंडिया और इन सारी कंट्रीज के बीच में, तो वो स्नैप्ड हुई तभी जब एस्टेब्लिशमेंट हुआ जज, डच का इंडोनेशिया में, है ना, इंग्लिश का इंडिया में, बर्मा में, मलय में, और बाद में फ्रेंच का इंडो चाइना में। फिर आखिरी में अगर हम अफ्रीका की बात करें तो अरब जो थे उन्होंने अफ्रीका को काफ़ी क्लोजली लिया इंडियन ओशन के और मिडिल ईस्टर्न ट्रेड के, और ये जो है माइग्रे-, माइग्रेशंस वगैरह, मर्केंटाइल एक्टिविटीज़ वगैरह, उसके साथ साथ ईस्ट को जो अफ्रीका पे थी वो काफ़ी बढ़ गई और एक्सटेंड हो गई अप टू मलांदी, जैनजीबार वगैरह में। हाउएवर अरब ट्रेड जो था उसमें आपका लार्ज स्केल एक्सपोर्ट रहा स्लेव्स का, है ना, और गोल्ड आइवरी वगैरह का, ठीक है। और यहाँ पे जो है ये अफ्रीका में था जो powerful Ethiopian kingdom of long standing which had many towns. Ethiopians जो है इनको हबशी कहते थे, हबशी, वो क्रिश्चियन थे, ठीक है, हबशी क्रिश्चियंस थे, कहते नहीं है कितना खाना खा रहे हो हबशी हो क्या। तो ये मेनली अगर आपसे कोई पूछे तो ये आपको ये नॉलेज हो गई कि Ethiopians called Habshis were Christians. Clear है। तो यहाँ पे हमने ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया। थोड़ा सा पीपीटी में जो गड़बड़ है उसके लिए माफ़ी, अगर आप बोलोगे तो फिर से I will just try to upload this chapter again, otherwise it is all fine and whatever I will provide on my Telegram channel it will be completely fine, don't worry. If you like this video please like it, please like it, don't dislike it, please tell me the reason what was wrong in it so that I can improve it in the next video, because all the videos for you. Okay, share it with your friends and subscribe my channel. And if you want to see this video on Facebook, go and please watch. It is uh, by the name of Sirf IAS. Please like the page and go through all the videos. If you want to join my Telegram channel, it is also with the same name, Sirf IAS. Thank you so much for discussion and please share your views in the comment box. Have a nice day.